नमस्कार एन वेल्कम टू दोणाचार्योगी केसन फ्रेंड्स आग का इस थूड़े में हम डिसकस करेंगे इस पर 2024 में टोटल 75 कोस्टन इसमें था इसमें से आपका एक कोस्टन का मार्क है 4 तो टोटल आपका 300 मारक जोकि एक्जाम होँ था 2024 में एक ही सिप्ट में ये अंट्रांस ओँ था जोकि 15 मार्च होँ था फिक है यहां पर हम देखे तो teaching aptitude से हाँ पर आपका 30 questions है mathematics का 10 questions है science का भी 10 questions है ठीक है और बाकी आपका 25 questions educational GK का हो गया और missional news GK जिसके आपका yoga, music, awards से related हो गया theater से related हो गया और आपका GK का questions आपका total यहाँ पर हम देखे तो 25 questions था और overall यहाँ पर आपका 75 questions इस पर था, 2025 के लिए जो preparation करना चाहते हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही important है और भी जो कि वीडियो जो कि चैनल पे है playlist में आप देखेगा जो कि प्रेवेसर का questions है और भी जो कि एकस्पेक्टेट का भी सीरीज है teaching aptitude का है, educational GK का है, science का भी कुछ questions है, environmental science का भी कुछ questions है उसको आप देख सेकते हो और 2025 के लिए भी हम बहुत सारे वीडियो जो कि आगे हम लाएंगे जो भी students preparation करना चाहते है तो वीडियो को आप देख सेकते हो ठीक है तो वीडियो को आप अन तक देखेगा and जो friends हमारे व first winner of the Gandhi Peace Prize, Gandhi Peace Prize का first winner जो कि कौन थे, इसमें आपका red answer रहेगा जो कि Julius Nyerere, इसका सही answer है, जो कि option number 2 यहाँ पर आपका रहेगा, यहाँ पर देख सेकते हो, जो भी यहाँ पर आपका option यहाँ पर color किया गया है, तो यह आपका answer key की हिसाब से, जो कि final answer key की हिसाब से यहाँ पर कि जो कि यहाँ पर आपका हिंदी में भी है, ठीक है, next आप करहेगा, arrange the given भारत रतना एवाडी in chronological order according to their year of receiving the award, तो भारत रतना एवाडी का यहाँ पर आपका नाम है, इनको जो कि आपको, कौन-कौन सा year में जो कि इनको मिला है, तो आपको chronological order में जो कि यहाँ पर आपको इहां इहां ले आएंगे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपका raheगा, 1900-1997 जो कि रहेगा, अपी-जे अब्दल कोलाम जो कि रहेगे, ठीक है, जो कि D, A होगा उसके बाद, उसके बाद जो कि रहेगा, जो कि अम्रेत र準 चरन जो कि रहेंगे, podstaw 24, futures 19 गाघ।ब 199099 तो D, A CB यहाँ पर आपका सही अंसर रहेका, यहाँ पर आप चेकर सेकते हो, ठीक है, तो यहाँ पर आपका English में रहेका, और यहाँ पर आपका Hindi में है, यहाँ पर आपका रहेका, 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 यह यहां पर नीचे देख सकते हो कि राकयषर्मा, जो कि रहेंगे यह तो यहां पर आपका स्था उलियम जो की तो यहां पर आपका बी होगा उसके बाद आपका रहेंगा राजा चरी तो एंसर आपका रहेंगा यहां पर आपका राइड एंसर रहे जो कि होगा option no.2 I think कि यहां पर आपको समझ में आ रहा होगा जो भी आपका डाउट है तो आप comment section में लिख सेकते हो ठीक है so next question जो कि रहेगा question no.5 है match list 1 with list 2 list 1 में रहेगा book का नाम list 2 में author का नाम तो इस तरीका question जो कि आपको एक-दो आ है उत्रा है आप करके आएगा ठीक है क्योंकि question का level थोड़ा difficult भी है तो यहां पर हम देखे तो book जो कि रहेगा school time इसमें आपका say answer जो कि है option no.1 है दोस्तों जो कि एक है two जो कि school time जो कि लिखे है रश्किन बंड next आपका 3000 stitches जो कि यह लिखा गया है सुधा मूर्ती जी के द है question no.6 है तो यहां पर यह question no.6 जो कि आपका teaching aptitude से related है जैसे कि देखते हो the ability to imagine what life is like for another person is called तो इस तरीके का ability जो कि है जिसके पास होता है कि और दुसरे परसन का life में उसका life में जा कर जो कि सोचता है कि उसका life किस तरीके से होगा जैसे कि आप किसी person जो कि है roadside में सोता है उसको आप देके जो की मतलब शहनुदी जो कि बोलते हैं उस तरह के जो कि आज आता है आपके में मैं में तो उसको क्या एक है उसको मैं जो कि जी रहा होगा जिंदेगी खिंग है तो उसको की हम बोलेंगे दोस्तों empathy जो कि इसको बोलते है option no.1 जो कि यहां पर आपका सही किसी दुसरे परसंद का जगा लेकर आप सोचते हो इस तरीके से होगा ठीक है मतलब रहता होगा तो यहां पर आप देख से तो हिंदी में भी लिखा है किसी अन्य व्यक्ति के लिए जीवन कैसा है इसकी कलपना करने की खेमता को क्या कहा जाता है तो इसको बोलेंगे सहा नु अधनिंग इंक्लिओउर्स 5 फिजस तो 5-2 model जो कि रहेगा यहां पर 5-1 model जो कि रहेगा इसमें इसमें 5। आपका स्टेजस्टे यहां अंगेस उसके बात क्या होगा ठीक है तो एन गेस की बाद दोस्तों यहां पर आपका होगा एक्स्प्लोर एंगेज के बाद दोगा एक्स्प्लोर और इवालेशन जुकि रहेगा, option number 3 यहाँ पर आपका right answer रहेगा, यहाँ पर आप देख सकतो, option number 3 यहाँ पर आपका सही है, यहाँ पर आप नीचे हिंदी में भी देख सकतो, ठीक है, question number 8 जुकि रहेगा, first Indian state to start world class IT campus for persons with disabilities, तो first, India का कौन सा जुकि, first state रहेगा जुकि, world class IT campus जुकि, start किया था, जुकि, person with disabilities के लिए, ठीक है, तामिल नाडू, केरला, तेलेंगाना, करना टेका, इसमें आपका right answer रहेगा, जुकि, तेलेंगाना इसका सही अंसर रहेगा, जुकि, world class IT campus जुकि, person with disabilities के लिए जुकि, यह start किये थे, जुकि, state जुकि जुकि, तेलेंगाना, इसका सही अंसर होगा, ठीक है, option number 3 यहां पर आपका right है, next question, what does E stand for in the five ocean personality model, तो five ocean personality model का जुकि, E का जुकि, यहां पर आपका full form क्या रहेगा, E का जुकि, यहां पर आपका right answer है, ठीक है, तो इसमें आपका right answer है, दोस्तो, extra version जुकि, इसका सही अंसर होगा, E का जुकि, इसका सही अंसर है, next आपका रहेगा, identify a correct statement for Dikstra Portal, तो Dikstra Portal के बारे में, यहां पर आपको पूछा गया है, इसमें आपको correct statement आपको देखना है, यह जुकि रहेगा, दोस्तो, it is a national digital infrastructure for sharing knowledge, यह ठीक है, next आपका रहेगा, it was launched formally by Prime Minister of India in 2018, तो दोस्तो, यह statement जुकि गलत है, next आपका रहेगा, it was launched on teachers, यह रहेगा, and D जुकि रहेगा, it is a national teacher platform, which is being used by teachers and students, तो यहां पर आपका option, मतलब statement A and D, जुकि यहां पर आपका सही है, ठीक है, तो यहां पर आप option में देख सेकते हो, जुकि रहेगा, option number 4, जुकि A and D, यहां पर आपका सही है, but गलत जुकि यहां पर आपका रहेगा, B and C है, इसका जुकि सही क्या है, यहां पर आपका आपका देख सेकते हो, इसका जुकि शुरुबात क्या गया था, दिख्षा पोटल का 2017 में, इसका क्या गया था, और लांच जुकि है, Vice President जुकि M.Banker Nady के दवरा यह लांच क्या ग जुकि भगत सिंग जुकि रहेगा, इसका अंसर सही है, Option No.2, ठीक, Next, Question No.12, यहां पर आपका रहेगा, Contribution to which field is honored by धर्वांतरी अवार्ड, तो धर्वांतरी अवार्ड जुकि रहेगा, कौन सा fields से युकि यह रिलेटेड है, ठीक है, तो इसका अंसर रहेगा, Medicine जुकि इसक जुकि रहेगा, कौन सा रहेगा, कौन सा रहेगा, कौन सा रहेगा, इंडियन ओर्वांतरी अवार्ड जुकि इसका सही अंसर है, Option No.1, ठीक, Next, लक्ष्मी भाई National Institute of Physical Education लोकेटेड, लक्ष्मी भाई National Institute of Physical Education जुकि कहां पर है, इसका अंसर रहेगा, जुकि ग्वालियर इसका अंसर रहेगा, जुकि माध्या प्रदेश में है, ठीक, Next, Question No.15 रहेगा, यहां पर आप देख सेखते हैं, ग्वालियर में है, माध्या प्रदे आर्कमेडिस इसका अंसर है, फादर आप बायलोजी जुकि हैगा, यह आपका अरिश्टोटल है, यह आपका रहेगा, फादर आप फीजिक चुकि, Sir Isaac Newton, फादर आप इंगलिस जुकि होगा यह, जियो फेरी, चाउसर इसका अंसर रहेगा, तो यहां पर आपका क्या सही अंसर होगा, यहां पर आप देख सेखते हो, so next question होगा, question number 16 है, for maintaining an effective discipline in the class, the teacher suit, classroom में अच्छे सी discipline maintain करने के लिए, एक teacher को क्या करना चाहिए, option में रहेगा, ask in-discipline student to go out, जो भी students classroom में in-discipline हो रहे हैं, उनको आप class से out कर देंगे, तो यह आपका नहीं होगा, दोस्तों ठीक option, next आप कर रहे हैं, deal with the student strictly, students के साथ जो कि strictly आप behave करेंगे, यह आपका नहीं होगा, next आप कर रहे हैं, give students more difficult problem to solve, तो सारे students हो जो कि इं-discipline हो रहे हैं, उनको जो कि आप difficult question देंगे, solve करने के लिए, यह भी नहीं है, option number 4 जो कि रहे हैं, deal with students politely and firmly, option number 4 यहापा आपका right answer ठीक है, तो जो भी students ऐसे discipline हो रहे हैं, उनको जो कि आप politely जो कि है, उनके साथ बात करेंगे, discuss करेंगे, ठीक है, यहापर आप आप देख सेकते हो, ठीक है, तो यहापर आप आप देख सेकते हो, option number 4 जो कि आप आपका सही रहे हैं, deal with students politely and firmly, next question, question number 17 हो का, the term pneumonics is associated with, pneumonics ज तो इसमें आपका रहे हैं, memory, amnesia, values या फिर enemia, तो इसमें आपका answer रहेगा, memory जो कि इसका answer रहेगा, जैसे कि बहुत सरे pneumonics होता है, कि जैसे आप मतलब याद कर सेकते हो, बहुत मतलब time तक इस तरीके का pneumonics, जैसे होते हाथ में, जैसे कि फिंगर से आप month का जो कि आप पर आपका 18 है, the theory of learning associated with connectionism was profounded by, connectionism जो की रहे गा यह, learning का theory, एक इसके साथ जो की associate है, जो की profounder को है इसका, इसमें आपका answer रहेगा दोस्तों, यह जो की इसका सही answer है, option number 3 है, ठीक है, और secrets जो की रहेंगे यह, जो की आपका question answer methods जो की related है, पावलोब जो की classical conditioning है, जोस्तों, यहाँ पर आप नीचे देख सेकते हूँ, question answer method जो की रहेगा, जो की teaching काई है, secrets है, classical condition जो की पावलोब, और front deck को बावलती जो की father of educational psychology, एन की प्रेटिक जो की project methods जो की related है, ठीक है, next question रहेगा, question number 19 है, so next question है, question number 19, which among the following does not belong to cognitive domain of Bloom's taxonomy, Bloom's taxonomy का cognitive domain में हमाउन से concern है, नहीं आता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपकाeyeट रहेगा, receiving and realization जो की दोनों option जो की रहेगा, यह predictive domain में नहीं पहुझाआओड अटा है, bloom taxonomкого, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका option number one and two हमापका सही होगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते होeti touched on cognitive domain और प्रोग्रेसीड उसट रहेगा तो यहांपर रापकर eight-point Воníका एधिर हों और आपका रहेगा विखिवलिटम और मॉटिवेशं बासruंसर रहेगा चेहिं opportunities, recognition and punishment तो यहाँ पर आपका punishment जो कि तो नहीं होगा दोस्तो motivation के लिए यहाँ पर आपका ABC जो कि यहाँ पर आपका रहेगा सारा जो कि यहाँ पर आपका सही है तो option जो कि यहाँ पर आपका रहेगा option number 4 है जो कि ABC only यहाँ पर आपका कर तो आपके स्टूंट अपर के की स्कील को किसी करुब ort इंडियर को, और भी बहुत हरे की स्कील होता है, द्यवर क्राइश, फैसे 6 इवर ऐसे एक pok Up just ऐसे के अलिचे सोी कि आपके स्कैल करते हो ठीक है, यहां पर आपका अप्सेस फीड़ होलेंब हो रहेगे माइक्रोटी जो कि यहाँ पर मतलब आप 5 या 10 मिनिट का यह होता है जो कि आपका टाइमिंग के साब से आप रहाम देखे तो और आपका स्कील को जो कि है इंप्रूब करने के लिए यह आप करते हो ठीक है आपसन नमबर 4 जो कि यहाँ पर आपका सही अंसर रहेगा यहाँ आ आगे ठीक है तो यहाँ पर आपका उप्सन रहेगा जो कि मेग दो एजुकेशनल प्रोसेस जॉइफूल ठीक है यह उप्सन ठीक है उसके बाद नेस्ट आपका रहेगा अंडेस्टान दा इनर मोटीप्स एंड कंप्लेक्स्टेस अप चिल्लन यह भी ठीक है नेस्ट आपक उनको आप अंडेस्टान करने के लिए समझने के लिए प्लेटरापी एडप्ट कर रहे हो तो यह आपका सबसे इंपोर्टन जो कि मतलब एंसर रहेगा अप्सन नमबर टू ठीक है यहां पर आप देख सकते हो नेस्ट आपका कोस्टन रहेगा कोस्टन नमबर 24 वर्बाल ग प्रवल गाइडेंस का जो की लिस्ट इफेक्टिव है यहाँ पर अंसर है यूब कि स्कील्स जो की रहेगा यहां पर वर्बाल गाइडेंस का उतना जो यहाँ पर आपका नहीं रहेगा आपका इनड़ कोस्टन नमबर 25 होगा है हमुले हिंदी वे लिखा है दूट्विटी एक कि होता है likewise को बढ़ होना या फिर इंप्रोड थी स्टेंदर अब स्ट्रेश्ट को बढ़ाना या फिर इंप्रोड को तो बाड़न के सारी तीन्ए कि अटार मेंटीमन जो कि help करेगा students को यह आपका रहे का duty of a teacher, ठीक, option नुबर यहाँ पर आपका 4, यहाँ पर आपका सही हंसा रहे का, यहाँ पर आप देख सेखते हो, next, question नुबर यहाँ पर आपका 26 होगा, mal adjustment and frustration developed in children when, mal adjustment and frustration जो कि है, develop कर रहे का students में, ठीक है, तो यहाँ पर जो कि रहेगा answer, their needs are not met, उनको जो कि जो चाहिए, उनको नहीं मिल रहा है, तो इसलिए जो कि यहाँ पर आपका mal adjustment and frustration जो कि है, चिलने में develop होगा, ठीक है, तो option number 2, जो कि यहाँ पर आपका सही अंसा रहेगा, ठीक, next, So next question है, question number 27, which of the following is an example of a fine motor skill, fine motor skill का जो कि कौन से एक example है, इसमें आपका answer रहेगा, Gross motor skill जो कि रहेगा, ठीक, जो कि बड़ा-बड़ा muscles जो कि यहाँ पर आपका यूचोगा, और fine motor में फी छोटे-छोटे muscles जो कि यूचोगा, तो यहाँ पर आपका answer हैगा, writing में जो कि यहाँ आपका, fine motor skill का जो कि यहाँ पर आपका यूचोगा, teaching question में, यहाँ पर आपका formative evaluation, तो यहाँ पर option जो कि रहेगा, during teaching में, जो कि यहाँ आपका रहेगा, IV में है quiz, quizzes और discussion test, during the teaching learning process, during teaching learning process में जो रहेगा, यह फर्मेटिव होगा, तो A का होगा, IV, ठीक, स्टमेटिव वालेशन जो कि आफ्र टीचिंग एसे कि यहां पर रहेगा ग्रेडिंग दा फाइनल लेंग आउटकम्स रहेगा यह स्टमेटिव होगा तो यहां पर रापका एक होगा आई भी बी का होगा थर्ड उसके बाद जो की रहेगा क्रेंस एपर रहेगा यहां पर रहेगा है अन लें आपका रहेगा है जो के आप नर्म्स है उसको फूलफिल कर रहा है कि नहीं जो भी आप यहाँ पर आप नाप आप अंपर कर सेकते हो तो नॉर्म एक रेटेलरा है को रहेका टेस्ट एन जिया इंटर्पटेश्ट इंटर्रिटेश्ट इस इंटर्पटेश्ट इस मैं पुछा गया है which of the following is most appropriate for getting enumeration done for census work or literacy program from primary teachers, school teachers तो primary school teachers से यो कि ये सारा काम जो कि रहेगा census work हो गया, literacy program जो कि दिया जाता है इस तरी का काम तो ये किस हर तक जो कि सही है, ठीक है option जो कि रहेगा, such type of task should not be allotted to teachers तो इस तरी का काम जो कि है, teachers को नहीं देना चाहिए option B जो कि रहेगा, it disturbs the teaching work teaching work को ये disturbs करता है next आप कर रहेगा, additional renumeration should be paid for such additional work तो additional जो कि यहाँ पर आप का जो कि पैसा मिलना चाहिए teachers को इस तरी का additional task के लिए next आप कर रहेगा, it is a national task and hence out to be done by teachers as they are national builder तो ये तो जो कि नशनल का का काम है तो national builder को जो कि यहाँ तो यहाँ पर हम देखे तो इसका जो की answer रहेगा, दोस्तों यहाँ पर आप देख सेखे तो कि option 4 जो कि रहेगा, A and B जो कि यहाँ आपका only यहाँ आपका सही है such type of work should not be allowed, इस तरी का काम जो की है, teachers को नहीं देना चाहिए and it disturbs the teaching work, यह जो कि teaching work को disrupt करता है, यह दोनों जो कि यहाँ आपका सही है according to आपका final answer की, option 4 जो कि रहेगा, A and B only, question number यहाँ पर आपका next होगा, question number 30 है, teaching as a learner center activity means, learner center activity का meaning यहाँ पर आपका क्या रहेगा, option जो की है, instructor ensure that learning is made possible for novice learner, तो novice learner जो की रहेगा, जो की रहेगे, जो की instructor जो की है, उनको focus करके, जो की ensure that learning made possible, जो भी new learner रहेगे, उनको की किसरी के समाज में आएगा, यह होगा, learner center activity, next आपका रहेगा, knowledge is transmitted to novice learner from someone who has acquired that knowledge, तो यह तो हम नहीं होगा, जो भी new learner रहेगे, उनको जो की students को पता है, वो उसको knowledge देंगे, यह नहीं होगा, next आपका रहेगा, teaching as knowledge transmission, यह भी नहीं है, teaching as non assisted knowledge creation, यह भी नहीं होगा, तो यहाँ पर जो कि यहाँ पर आपका सही अंसर होगा, next, so next question जो की रहेगा, 31, which theory postulates that the child is born with mental structure that develops and at a maximum growth around 14 and 15 years, तो कौन सा पस्टुलेट की साब से जो की रहेगा, child जो की है, mental structures ले की जो की जन्म लेता है, और यह जो की है, maximum उसका growth हो जाता है, जो की 14 or 15 years तक, ठीक है, तो इसका answer रहेग जो की cognitive development theory की साब से यापका रहेगा answer, option number 2, यहाँ पर आपका सही है, ठीक, यहाँ पर आपका सही अंसर होगा, next, question number 32 है, a child starts to cry and when each or her grandmother takes him or her from each or her mother's lab, the child cries due to, जब ग्रांड मदर जो की है, जो भी बचा रहेगा, बचा को, mother से जो की ले जाते है, mother का लेप से, तो यहाँ पर separation anxiety, ठीक है, तो इसमें answer रहेगा, separation anxiety जो की रहेगा, बच्चे में, यह इसलिए जो की होता है, तो option number 4, यहाँ पर आपका सही answer रहेगा, ठीक है, so next question है, जो की यहाँ पर आपका 33, which of the following domains are related to attitude, value and motivation, attitude, value and motivation से जो की कौन सा domain जो की related है, ठीक है, तो इसमें answer रहेगा, जो की effective domain जो की रहेगा, यहाँ पर यह attitude, value and motivation से जो की related है, option number 4, यहाँ पर आपका सही answer रहेगा, ठीक है, next, next आपका रहेगा, question number 34, the skills required for teaching are, teaching के लिए जो की रिकर होता है, command over the subject, communication skill, subjectivity या फिर conflict management skill, तो यहाँ पर हम देखे तो इसका answer रहेगा, जो की, command over the subject होगा, communication skill भी होगा, and conflict management skill यहाँ पर subjectivity को यहाँ पर नहीं लिया जाएगा, तो option number यहाँ पर आपका A, B, D जो की है, option number 1 जो की रहेगा, यहाँ पर आपका answer रहेगा, ठीक है, next, next आपका रहेगा, question number 35, जो की यह, drop किया गया है, दोस्तों, इसका कुछ marks, मतलब, marks तो मिला होगा, बड़ यह question जो की, drop लिखा गया, तो आपका final answer की में, ठीक, I think इसका answer जो की 1 होगा, teaching method that promotes negatively associated learning goals चुकी रहेगा, ठीक है, अब देखेगा, इसका answer क्या होगा, ठीक है, यह, आपका 35 questions तो आपका complete है, next आपका रहेगा, जो की mathematics का question यहाँ पर आपका रहेगा, ठीक, so next question है, question number 36, जो की यहाँ पर होगा, यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया है, the average of a collection of 20 measurements was calculated to be 56 cm, but later it was found that by mistake, one of the measurements was recorded 64 in place of 61 cm, what is the correct average, ठीक है, तो यहाँ पर 20 measurement का जो की collection है, जो की इसका average of 56, but यहाँ पर measurement में एक mistake जो की हो गया है, 64 जो की यहाँ पर आपका लिखा गया था, जो की 61 के जगा में ठीक है, तो correct average कितना होगा, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ पर आपको पहले total निकलना होगा, जैसे 20 collection का average is 56, तो यहाँ पर आपका total आपको निकलना होगा, 20 into 56, यहाँ पर हम करेंगे तो total collection का, जो की हाँ पर आपका total measurement आजाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर कितना होगा, दे gureci 1 के थिए हम देखी थिए कितना की यांपर आपकां ज्यादा हुआ है तो यहां पर कुछ लेना है आपको 3 कर दोटीपले से म्यापको जिए ओल गया ज्याधा हो गया जैसællum 1117 जोकी रहेगा 1117 divided by 20 ठीक है तो 25 यहाँ पर आपका होगा 100 उसके बाद 117 रहेगा फिर से यहाँ पर आपका रहेगा 25 जोकी 100 रहेगा तो यहाँ पर 17 यहाँ पर आपका रहेगा तो 25 जोकी रहेगा तो यहाँ पर आपका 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 रहेगा तो यहा They are marked with the numbers 1 to 12. तो उसमें 12 faces है और 1 से लेकर 12 पर जोके एक की face में लिखा है. The score is the uppermost face. If such die is throw once, इस टाइब का dice को जोकी आप एक बार जोकी इसको throw करेंगे. Then what is the probability that the score is a factor of 12? तो यहां पर जोकी probability कितना होगा? 12 का factor आने का probability कितना होगा? तो फार्स्ट यहां पर जोकी आपको 12 का factor पहले निकलना है. तो 12 का factor जोकी हां पर आपका रहेगा 1, 2, 3, 4, 6, and 12. तो यह सरे number जोकी इसका factors आजाएगा 12 का. ठीक है? अभी जोकी यहां पर आपका sample space कितना होगा? यहां पर जितना यहां पर आपका faces है, तो यहां पर total sample space होजाएगा 12 है. और यहां पर आपका outcomes यहां पर आपका 6 है. तो probability यहां पर आपका रहेगा यहां पर आपका factor आने का. तो यहां पर आपका होगा 6 by 12. ठीक है? तो इसमें हम guide करेंगे तो क्या होगा? यहां पर आपका option देख सेखते हैं कि option number 3 यहां पर रहेगा 1 by 2. Next. So, दोस्तों, next question है, question number 38. ABCD is a parallelogram. P and R are two points on AB such that area of parallelogram ABCD is 8 times the area of triangle DPR. If PR is equal to 5 cm, then what is the measure of CD? तो एक parallelogram यहां पर रहेगा. जिसमें ABCD यहां पर आपको लेना है. इस तरीके से आपको लेना है जो कि A, B, C and D. यहां पर जो कि दो points रहेगा. ABCD में जो कि दो point है. A मालीजे है, P है और यहां पर आपको बोला गया कि ABCD parallelogram का जो कि area होगा, यह 8 times है यह वाला triangle का. इसको हम जोड़ेंगे, D, P, R triangle का जो कि area होगा, यह थीक है. ABCD parallelogram का जो कि A times होगा, ठीक है. तो अभी जो कि यहां पर आपको area का formula जो कि यहां पर आपको put करना है. यहां पर हम आपको बता देखिए, AB जो कि रहेगा side, CD के साथ है, और AD जो कि रहेगा, BC के साथ जो कि यहां पर आपका same होगा, और PR का value जो कि यहां पर आपका 5 है. ठीक है, तो area of the DPR जो कि यहां पर आपका DPR, यहां पर आपका DPR है दोस्तों यह, parallelogram का यहां पर height है, और DPR triangle का भी height है. तो DPR triangle का जो कि यहाँ पर आपका area होगा half into base into height तो base जो कि यहाँ पर आपका P.R. है जो कि 5 है और यहाँ पर आपका height तो अभी जो कि आप देख लिए जिएक जैसे कि एच एच जो कि दोनों साइड में है तो एच यहां पर आपका कट गया और यहां पर आपको पूछा गया है तो पहले ही आपको पता देएगा है तो यहां पर आपको 20 cm ही इसका एंसर आ जाएगा I think कि यहाँ पर आपको समझ में आ चुका होगा doubt है तो आप comment section में फुश रेकते हो ठीक है तो इसका answer होगा 20 cm जोकि CD का यहाँ पर आपका measurement होगा ठीक है next तो यहाँ पर आपका option number 3 होगा 20 cm इसका answer है next आपका question number 39 है if some of the diagonals of a rhombus is 12 cm and its perimeter is 8 root 5 cm then length of the diagonals are तो एक rhombus रहेगा जिसका जोकि diagonals का सम है 12 cm and perimeter जोकि है 8 root 5 cm और यहाँ पर जोकि आपको diagonals का जोकि हाँ पर आपको length निकालना है ठीक है तो यह आपका एक rhombus रहेगा rhombus का जोकि चारो साइट जोकि same होते हैं तो यहाँ पर जोकि आप साइट जोकि निकाल सेकते हैं perimeter जोकि 8 root 5 है तो एक-एक साइट का जोकि length आपका आजाएगा 2 root 5 सभी साइट का लेंद जोकि आपका 2 root 5 यहाँ पर आपका आजाएगा ठीक है अब भी जोकि यहाँ पर आपको diagonals को जोकि यहाँ पर आपको ठीक और यहाँ पर हम cross section जोकि आपको यह वो है अभी जोकि आपको जोकि आपको आपको देखना है चोकि आपको 2A है टीक है यहाँ पर आपको डी ओ काびनद आपको लेना है डी ओ का लेन्द है ए अभी जोकि एक right angle triangle होगा ठीक है और यहां पर जोगी आपको पाइथा गॉर्ष चरम जोगी put करना है तो यहां पर आपका आजएगा a square plus b square equal to 2 root 5 का whole square होगा ठीक है तो इसको आप note कर लीजगा इसको मीटा रहे हैं तो इसके विल्वाज़ेगा a square plus b square equal to 2 root 5 का whole square जोगी यहां पर आपका रूट 5 के साथ तो 4 x 5 20 होगा तो a square plus b square का विल्वाज़ेगा 20 इसको आप note कर लीजगा ठीक है अभी जोगी यहां पर आप देखिए diagonals का सम जोगी है 12 हम diagonals का जोगी length लिए है एक का है 2a और दूसरा का है जोगी 2b है इसका length जोगी 12 cm है अभी जोगी यहां पर आपको a plus b का विल्व निकलना है जैसे कि यहां पर तू कॉमन आएगा तो इस तरह आपका यह डिफाइड हो जाएगा तो इसको भी आप पूट करेंगा ठीक है अभी जोगी आपको क्या करना है जैसे कि देख सेकते हों कि यह स्कुर्ण प्लस बीस्कुर्ण का वेल्व यहां पर आपका आज है मतलब हमें मिला है 20 और ए प्लस बी का वेल्यू हमें मिला है जो कि 6 है ठीक है तो अभी जोगी आपको ए प्लस बी का होल स्कुर्ण का यहां पर आपको फॉर्मूला पूट करना है तो ए प्लस बी होल स्कुर्ण का फॉर्मूला कितना होगा क्या होगा ए स्कुर्ण प्लस बीस्कुर्ण प्लस 2AB होगा ठीक है तो यहाँ पर जो कि आपको put कर लेना है बाकि सारे जो कि यहाँ पर आपका value जो कि यहाँ पर आपका रहेगा तो a plus b का value जो कि 6 है तो 6 का जो कि आप आपका square है और a plus b का square plus b square का value जो कि रहेगा 20 है उसके बाद जो कि यहाँ पर आपका 2AB चिक हैं तो यहाँ पर आपको ऐलो कि 6 का स्वग जो की 36 है माइनस यहाँ पर आपका 20 तरह आजागा माइनस 20 इक्वाल टू A B तो इसका विल्व आजागा yang 66-20 जो के रहेगा 16 है और यहाँ पर आपका 2 A B है तो A B का विल्व देख सेखेएं 2, 8 जा, यहाँ पर आपका 16 कर जागा, तो A, B का value यहाँ पर आपका आजाएगा 8 ठीक है, तो अभी हमें क्या चांबिल चुका है, A, B का value है, 8 है, A, plus B का value यहाँ पर आपका 6 है, और A square, plus B square का value जोगी है, यह 20 है, ठीक है, बट हमें जुकि A and B का value निकालना है तो यहां पर जुकि आपको और एक formula जुकि बूट करना पड़ेगा जैसे कि A minus B का whole square का यहां पर आपको formula तो A minus B का whole square का formula क्या है दोस्तों जुकि A square plus B square minus 2AB इसका formula रहेगा तो अभी जुकि आपको A square plus B square का value भी पता है और AB का value भी पता है तो यहां पर यहां पर आपका A minus B का value जुकि आजाएगा तो इसका root लेंगे तो इसमें जुकि आपका value आजाजागा 2 थीक है तो अभी आप देखेगा हमें मिला है 2 ठीक है और एप्लस बी का विलू जो की है 6 है और ए-स बी यहां पर आपका 2 है अभी जो कि एबी जो कि हाँ पर आप अच्छे से यहां पर आपके 4 और B वेल्उ है 2 तो डाइगोनाग के हम ले थे । थै टू अर टू भी तो यहां पर आपका 2 इंटू 4 75 और यहां पर आपका 2 2 जो कि 4 है तो 8&4 जोगी इसका diagonals का यहाँ पर आपका length आजाएगा तो यहाँ पर आपका option जोड़ी रहेगा option number 3 जोड़ी रहेगा 8&4 जोड़ी रहेगा इसको आप अच्छे से लिखेगा तो यह आपको पता चले रहेगा ठीक है तो option number 3 यहाँ पर आपका सही answer होगा next so next question question number 40 the average of 10 number is 7 if each number is multiplied by 12 then the average of new setup numbers each 10 number का average is 7 तो total यहाँ पर आप निकाल चाहिए तो यहाँ पर आपका आजएगा 70 उसके बाद बोला गए कि सभी number में आपको 12 का multiply करना है तो यहाँ पर टोटल में 12 multiply कर लेने से भी यह हो जाएगा तो इसका value आजएगा 840 तो यहाँ का 12 multiply करने के बाद इसका समा जाएगा 840 अभी जोकि इसका average यहाँ पर आपको निकलना है तो average यहाँ पर आपका simple interest a certain sum becomes 8,736 rupees in two year and 11,076 rupees in seven years find the rate of simple interest किसी सम जोकि यहाँ पर आपका रहेगा यह 8,736 rupees ही हो रहा है दो साल में and 11,076 rupees ही हो रहा है seven year में तो अभी जोकि यहाँ पर आपको इसमें age gap यहाँ पर हम देखे तो year gap जोके रहेगा यह 5 year का यहाँ पर आपका gap है और यहाँ पर आपका money में जोकि रहेगा sum है यहाँ पर इसको आप minus करेंगे तो इसका value आजागा उसका sum 2340 rupees है और यहाँ पर आप one year का निकाल सेखते हो simple interest हो कि रहेगा यहाँ पर divided वे आपको यहाँ पर आपको five करना है तो five four जा 20, five six जा 30 and five eight जा 40 तो one year का यहाँ पर आपका आजागा 468 rupees ठीक है तो one year का यहाँ पर आपका आपको फार्मूला पूट करना है तो सिंपल इंट्रेस्ट करना है तो यहाँ पर आपका फर्मूला होगा पी आर टी डिवाइड़ वे 100 तो सिंपल इंट्रेस्ट का जोकी फेल्व जोकी दो साल का हम लेंगे तो 936 यहाँ पर आपको फूट करना है एक्वाल टू प्रिंसिपल वेल्व है जोकी 7800 रुपीज रेट हमें निकालना है और टाइम जोकी रहेगा दो साल और यहाँ पर बहुत सरा जोकी कटेगा जिसी कि यहाँ पर दो जीरो है दो जीरो कट गया अभी जोकी आप इसको लिख सेकते जोकी अभी रेट रेट जोकी हम लिखेंगे तो क्या होगा देखिएगा रेट का यहाँ पर आपका जागा 936 डिवाइड़ वे 78 मॉल्टिप्लाइड टू तो इसको आप कट करेगा जैसे कि 2 से यहाँ कटेगा 248 26 12 28 16 तो यहाँ पर आपका 468 डिवाइड़ वे 78 होगा तो इसका वेल्यू जोकी हाँ आपका आजएगा जोकी 6 ठीक है तो इसमें आपका अंसर होगा दोस्तो 6% जोकी इसका rate of interest होगा 6% तो यहाँ पर आपका option number 3 रहेग जोकी 6% इसको आप divide कर लिजेगा ठीक है next question number 42 है find a single discount equivalent to a series of discounts 10% 20% and 30% तो यहाँ पर आपको single discount जोकी यहाँ पर आपको निकालना है ठीक है तो इस तरीक है question जोकी आपको पहले 2 को लेना है जोसे कि 10% 20% तो यहाँ पर आपका successive percentage का जोकी फर्मूलार होगा उसको यहाँ पर ह percentage का जोकी फर्मूलार होता है दोस्तों a plus b minus a b divided by 100 ठीक है तो a का value जोकी यहाँ पर आपको रहेगा यह percentage का value है तो 10 plus 20 होगा 30 minus यहाँ पर आपका 2 है तो इसका विलवा जागा 28% ठीक है तो अभी आप देखेगा 28% और यह 30% को आपको successive यहाँ पर आपको percentage लेना है तो क्या होगा 28 plus 30 minus 28 multiply 30 divided by यहाँ पर आपको 100 कलना है ठीक है तो यहाँ पर आपका 00 कट गया 28 plus 30 कितना होगा 8 यह 58 होगा माइनस 28 multiply 3 करेंगे तो यहाँ पर आपका आजेगा 28 24 4 2 3 6 plus 284 divided by यहाँ पर आपका 10 है तो यहाँ पर आप देख सेकते हों कि 58 minus 8.4 होगा ठीक है तो इसका वेल्यू जो कि हाँ पर आपका आजेगा दोस्तो 49.6 होगा जो कि option number 1 होगा इसका answer ठीक है next आपका रहेगा question number 43 the LCM of two numbers is 14 times their HCF if some of their HCF and LCM is 300 and one of the number is 40 then the other number is ठीक है तो LCM and HCF का जो कि यहाँ पर आपको एक formula होता है इसको पहले आपको बता देते है जो कि HCF multiply LCM equal to first number multiply second number तो यह formula आगे यूच होगा इस question में ठीक है इसको आप note के लिजगा तो यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका दिया गया है एक relation LCM equal to 14 times of HCF तो यहाँ पर आप इन दोनों का जो कि ratio निकाल सकतो इस तरब जो कि HCF आ जाएगा यहाँ पर आप लिख सकते हो जो कि मैं लिजए LCM 14X है और सम यहाँ पर आपको लेना है सम यहाँ पर लेने सी क्या होगा देख सकते हो तो LCM का जो कि यहाँ पर आपका है 14X और सम का है X तो यहाँ पर आपका 20 आ गया है यहाँ पर आपका आपका 20 है तो LCM कितना होगा 14 multiply 20 करेंगे तो इसका विलू आज़ेगा 280 ठीक है और यहाँ पर आपका 20 है multiply LCM कि रहेगा 280 है एक वेल टुफर्स नंबर जो कि एक नंबर है 40 है और सेकेंड नंबर जो कि आपको निकल ला है ठीक है तो यहाँ पर आप देख सेकेंगे तो 22 जा 40 2 1 2 2 4 8 तो सेकेंड नंबर आपका आपका आज़ेगा 140 ठीक तो एंसर रहेगा यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका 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 नहीं होता 20 जा काम करता तो उसको कितना मिलता 20 डेश है और टोटल जुकि उसको मिलता है एक डेश का 60 रुपीज तो 1200 उसको मिलता बड़ उसको मिला है 745 रुपीज तो उसका जुकि एपसंट हुआ है तो यहाँ पर माल लीजे जुकि ओंट का जुकि ठेश है दोस्तो यह एक्स है ठीक है तो एंगेस कितना होगा 20 minus x कर यहां पर आपका है 745 तो यह रिलेस्टन जुकि आपको निकालना जुकि एक्स का विल्यू आपको निकाल लिए तो इसका एंसर आज़ेगा जुकि यहां पर आप देख सेखे तो 60 multiply 20 करेंगे तो यहां पर आपका 1200 होगा उसके बाद यहां पर आपका रहेगा 60x-60x-5x यहां पर है इक्वाल टू 745 है ठीक है इसको आप सॉल्व करेगा तो इसमें यहां पर आपका आजएगा next इसको हम मिटा रहे हैं 1200-65x इक्वाल टू 745 तो यह माइनस युकि है इस तरफ जाएगा तो प्लस होगा तो 65x इक्वाल टू 1200-745 तो 65x का विलुए यहां पर आपका आजएगा 455 है तो 65x इक्वाल टू 455 है तो x का विलुए यहां पर आपका आजएगा divided बेढ़ आप 65 करेंगे तो इसका एंसर आज इसका एंसर होगा ठीक इसको आप डिवाइट करेंगा नेक्स्ट कोस्टन हापर आपका रहेगा 45 है यह नंबर x is 10% less than the number y and y is 10% more than 125 then x equal to कितना होगा ठीक है तो यहां पर एक नंबर है x y और एक नंबर है 125 वाई जो कि हापर आपका रहेगा 10% ज्यादा है 125 से तो 125 का 10% कित प्लस 10% ज्यादा है तो 12.5 यहां पर एड़ करना है तो इसका विलू जो कि यहां पर आपका आजएगा y का विलू आजएगा 137.5 ठीक है तो यहां पर आपका x का विलू कितना है 10% less than the number y तो y से जो कि 10% less है ठीक है तो 137.5 का जो कि 10% less या फिर उसका आप 90% निकाल यहां पर आपका x का विलू आजएगा क्योंकि यह 10% less है तो 90% होगा तो 137.5 का 90% भी आप निकाल ले तो इसका आजएगा ठीक है तो यहां पर आप देख सेकतो पॉयंट यहां पर कटेगा तो divided by 10 होगा ठीक तो यहां पर आपका 00 यह कट गया अभी जोकिए multiply यहां पर आ 375 multiply 9 divided by 100 तो इसका विलू यहां पर आप देख सेकतो हूं 9 5 जा 45 5497 जा 63 प्लस 5 प्लस 4 जोकि हां पर आपका रहेगा 67 6 है 9 3 जा 27 प्लस 6 जोकि 33 अभी आपके पास 3 है 9 1 जा 9 प्लस 3 जोकि 12 divided वे यहां पर आपका 100 होगा तो अभी जोकि हां पर आपका विलू आजएगा 100 divided क तो इसका सरी अनसर हो जाएका तो यह आपका सारा म्यात का question था नेक्स्ट आपका जोकि रहेगा science का सो नेक्स्ट रहेगा साइन्स का कुछ कोशन है जो कि कोशन नमबर 46 यहां पर आपको रहेगा लिस्ट वान और लिस्ट यू को आपको मैच करना है लिस्ट वन में डिजिज का नाम है लिस्ट यू में कॉज अप डिजिज किसलिए जो की वो डिजिज होता है ठीक है तो इटा माता डिजी जो कि हाँ पर आपका रहे काई है mercury यूण की टक्सिशिटी के लिए यहाँ पर आपका हुगा blue baby syndrome जो कि हाँ पर आपका रहे काई है nitrate जो की होगा high nitrate in water जो कि उसके लिए blue baby syndrome होगा and gas bubble disease जो की रहेगा यह high dissolve oxygen in water तो यहाँ पर आप देख सेखते हो जो कि यहाँ पर आपका correct जो की रहेगा यहाँ पर eta eta जो की रहेगा यह cadmium होगा जो कि A का यहाँ पर आपका third है तो A का third होने से जो कि यहाँ पर आपका option number 1 and 4 जो कि यह कट गया, neglect हो गया और B का यहाँ पर आपका IV होगा जो को B का IV जो की दोनों में है 2 and 3 में उसके बाद यो की blue baby syndrome जो की रहेगा यह high nitrogen water तो यहाँ पर आपका C का होगा 1 तो यहाँ पर आपका C का 1 जो की रहेगा इसमें से आपका option number 3 जो की यहाँ पर आपका सही अंसर बन जाएगा ठीक है, तो option number 3 यहाँ पर आपका right है यहाँ पर आप देख सेकते हों, so next है, question number 47 the tendril by which people learn climb to a support each और आरा, तो people learn में जो की tendrils होता है tendrils जो की क्या होता है, जो की उसको support करता है जो की climb करने में, ठीक है तो यहाँ पर हम देखे, तो tendril जो की होता है दोस्तों, यह modified leaf होता है यहाँ पर आपका option number B जो की यहाँ पर आपका सही है तो यहाँ पर हम देखे, तो यहाँ पर आपका B only जो की यहाँ पर आपका option जो की रहेगा आप्सन नमबर 3 है यहां पर आपका राइड असर होगा जोटी है टेंडील जोटी रहे गई है modified leaf होगा only टिक next so next है question number 48 the atomic nuclei having the same number of neutron and but different atomic number are called तो atomic nuclei का जिसमें same number of neutron होगा but different atomic number होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे option में रहेगा isotopes, isobar, isotones या फिर isomors तो यहां पर आपका right answer रहेगा जोकि isotones जोकि इसका same answer है, जिसमें same number of neutrons रहेगा but atomic number जोकि उसका different होगा ठीक है, isotopes क्या होता है, isobar क्या होता है दोस्तों, comment section में लिखेगा with example ठीक है, so next question है question number 49, arrange the following radiations in the increasing order of their energies ठीक है, तो यहां पर आपको radiations को जोकि increasing order of energy में आपको arrange करना है, तो first जोकि रहेगा जिसका energy जोकि less होगा, ठीक है so friends, यहां पर आप देख सकते हो, electromagnetic spectrum में यहां पर आपका है, ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हो, low energy इस तरफ है, low frequency and low wavelength and इस तरफ जोकि रहेगा यह, high energy, high frequency and short wavelength, ठीक है, तो यहां पर हम देखे तो first यहां पर आपका रहेगा radio wave और television wave है उसके बाद है, microwave, infrared, visible, ultraviolet, x-ray and यहां पर gamma ray है, इस तरीक से जोकि यहां पर आपका arrange हुआ है सारा चीज, और visible region में जोकि यहां पर आपका, पूछा गया है, which of the following are primarily responsible for acidic rain, इन मैं से कौन से जोकि रहेगा primarily responsible है acidic rain के लिए, और option में रहेगा oxide of carbon, oxide of nitrogen, oxide of sulfur या oxide of phosphorus, ठीक है, तो यहां पर हम देखे तो acidic rain के लिए जोकि nitrogen का जोकि औक से रहेगा, यह responsible है, यहां पर sulfur का जोकि oxide है, sulfur dioxide, responsible है, ठीक है, तो यहां पर हम देखे तो Oxide of nitrogen रहेगा and Oxide of sulfur जो कि यह Acidic Rens related है तो यहाँ पर आपका option जो रहेगा B and C only जो कि यहाँ पर आपका correct यहाँ पर आपका रहेगा ठीक है तो option के हिसाब से यहाँ प्रम देखे तो B and C जो कि यहाँ पर आपका option no.4 रहेगा तो option no.4 यहां पर आपका रहेगा, ठीक है, next, question no.51 है, iron rod when exposed to moist air, develop rust on it, what is the chemical formula of rust, iron rod को जो आप ऐसे खुले में रख देते तो वहां पर rust आजाता है, जो कि, जो कि, आटोम स्पेर में जो कि oxygen होते है, उससे जो की reaction होके, ठीक है, तो इसका formula क्या है, rust का जो की formula क्या है, ठीक है, तो यहां पर हम देखे तो इसका answer जो कि रहेगा, दोस्तो, Fe2O3XH2O, Fe2O3XH2O जो कि इसका answer रहेगा, ठीक है, option no.3 यहां पर आपका सही है, next, next question है, question no.52, which of the following is not helpful in the fixation of atmospheric nitrogen, इने useful form for plants, इन में से कौन से लिएक की helpful नहीं है, nitrogen fixation के लिए की plants का, ठीक है, तो option में रहेगा, राइचोबियम, एजोस्पिरिलियम, माइकोराइजिया, या फिर अजटोब्याक्टर, तो यहां पर red answer रहेगा, माइकोराइजया जो कि यह helpful नहीं है, plants के लिए जो कि nitrogen fixation के लिए, ठीक है, option no.3 यहां पर आपका red answer है, next, so next है, species living in their natural habitat on earth, interact with each other, बहुत सरे species जो कि होते हैं natural habitat में रहते हैं उनका, और सब में जो भी interaction जो कि होता, interact करते हैं, which of the following is true, for two species having competitive interactions among them, ऐसे जो कि दो species है, जो कि जिनमें जो कि competitive interaction जो कि है, जो कि दोनों जो कि आगे जाना चाहते हैं, दोनों species, तो इनमें से कौन से जो कि true होगा, ठीक है, one species is harm and other remains neutral, एक को जो कि है, harm होगा और other को कुछ नहीं होगा, neutral रहेगा, तो ये जो कि गलत है, next जो कि रहेगा, one species is benefited and other is harm, एक को जो कि benefit होगा, और next जो भी रहेगा, other जो कि रहेगा, उसको harm होगा, ये भी गलत है, ठीक है, one species is benefited and other remains neutral, ये भी गलत रहेगा, ठीक, क्योंकि दोनों में जो कि competitive interaction है, दोनों जो क इंकरेक्ट देखना है गलत statement देखना है डिजल्फ oxygen in water varies with the temperature of water water में जो भी डिजल्फ की oxygen रहता है यह vary होगा, changes होगा with the temperature of water. Water का temperature को हम increase या फिर decrease करेंगे तो oxygen का level जो करेंगे यह vary होगा, changes होगा ठीक है? तो यह statement जीए सही है temperature हम increase करेंगे तो वाटर का जो कि oxygen level जो कि यह decrease होता है, ठीक है, तो यह वेरी कर रहा है, changes हो रहा है, तो यह आपका सही है, ठीक है, next, option number 2 है, atmospheric exchange and photosynthesis are the main source of dissolved oxygen in water, तो यह aquatic plants के लिए जो कि बोला गया है, जो कि gas का exchange रहेगा, atmospheric exchange and photosynthesis, इससे जो कि atmospheric exchange रहेगा, यह diffusion process में होगा, जो कि water जो कि enter करेगा और photosynthesis जो कि एक process रहेगा, यह aquatic plant के लिए है, तो यह statement सही है, option number 3 रहेगा, diesel oxygen and biological oxygen demand are inversely proportional to each other, यह statement ठीक है, option 4 रहेगा, water having high biochemical oxygen demand will also high diesel oxygen, तो दोस्तों यह statement जो कि रहेगा, यहाँ पर यह गलत है, यहाँ पर देखिए, high biological oxygen demand जो रहेगा, वहाँ पे organic pollution जो कि ज्यादा होगा, उ इसके लिए ज्यादा, मतलब यूच होगा, तो यहाँ पर high यहाँ पर oxygen level है, यह decrease हो जाएगा, oxygen का level, ठीक है, तो यह inversely proportional यह ठीक है, पर यहाँ पर आपका, option number 4 जो कि रहेगा, यह गलत रहेगा, water having high biochemical oxygen demand will, यह low होना चाहिए, तो यहाँ पर आपका high है, तो यह गलत है, ठ यह answer रहेगा, ठीक है, next, question number यहाँ पर आपका 55, तो यहाँ पर 55 जो कि रहेगा, यह GK का person आगया, अभी यहाँ पर हम, जो कि science का यह complete हो चुका है, तो 55 से यहाँ पर आपका GK का part रहेगा, ठीक है, what is the standard of definition of man worker according to census of India, ठीक है, तो man worker जो कि है, उनका definition क्या है, census के साब से, यहाँ पर हम देखें, तो man worker जो कि रहेंगे, इसका answer रहेगा, man worker is a person who work for at least 183 days और 6 months in a year, एक year में जो कि है, 183 days जो कि काम कर रहे है, तो उसको हम बोलेंगे man worker, तो option number 1 जो कि रहेगा दोस्तों, यह सही answer है, ठीक है, next, next is 56, the 2011 census of India has divided the working population of India into which major categories, 2011 census जो कि हुआ तो दोस्तों यह working population को जो कि है, divide किया गया है, कौन-कौन सा major categories में, option रहेगा cultivators, agricultural laborers, यह फिर household, industrial workers, businessmen, ठीक, तो यहाँ पर हम देखें, तो इसका जो कि सही answer हैगा, दोस्तों, यह cultivators एक है, agricultural laborer and household, industrial laborer, तो यहाँ पर आपका A, B, C, only जो कि यहाँ पर आपका सही है, जो कि यहाँ पर आ state नहीं है, Meghalaya, Mijuram, Nagalan, या Sikkim, ठीक है, तो यहाँ पर रहेगा, जो कि Sikkim जो कि रहेगा, यह option number 4, यहाँ पर आपका रहेगा, not a Christian majority state, option number 4, यहाँ पर आपका रहेगा, question number 58, female migration is the highest for which of the following stream of migration in India, according to the census of India 2011, 2011 का census के हिसाब से यहाँ पर देखें, तो female migration जो कि हाइस है, कौन स to urban, यहाँ पर रहेगा, दोस्तों यह, rural to rural जो कि रहेगा, यह सबसे highest है, क्योंकि देखें, rural to rural जो कि यह किसलिए highest है, जैसे कि कोई भी female जो की है, उसका आसपर समें ही साधी कर लाता है, तो यहाँ पर हम देखें, तो यहाँ पर आपका रहेगा, next, question number 59 है, popular girmid act is related to which of the following acts during British colonial period, तो girmid act जो कि रहेगा, यह किस से related रहेगा, जो कि यह British period से जो कि है, act था, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखें, तो women employment act, यहाँ फिर Indian immigration act, Indian labor act, यहाँ फिर Indian industry act, तो इसका राइटन सा रहेगा, दोस्तों, यह Indian immigration यहाँ पर आपका सही है, next, question number 60 है, जो कि match list 1 with list 2, यहाँ आपको देखना है, list 1 में है, name of the traveler who visited India, and list today the country of traveler, ठीक है, जो कि यहाँ पर traveler का नाम है, जो कि India आए थे, यहाँ पर country, जो कि कौन सा country से आए थे, तो यहाँ पर आप देखें, जो कि आपको एक दो पता है, तो यहाँ पर आप रिलेट कर सेकते हो, जैसे कि यहाँ पर आपको उता देखें, इव बाकी सभी का यहाँ पर आप देख लिजेगा, जैसे कि A का 1 है, ठीक है, मुहमाद बिन अहमाद अबु रहिमन अल-बिरुनी, ठीक है, तो यहाँ पर आपका 1 जो कि उजवेकिस्तन है, B का 2 है, ठीक है, और यहाँ पर आपका C का तो थार्ड है, और D का जो कि रहेगा यह इस तरह के से आपको एक दो पता है तो भी आप कंचेक्षन कर सकते हो ठीक है तो यहां पर आपका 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 ऑपोटियर नंबर वान जोकी रहे गई है है राइड एंसर है नेक्स्ट कोस्टन है कोस्टन नंबर 61 नयानर्स आर्दो डिवोटीस आप विच गड़ और गड़ेसेस अफ हिंदू ट्रेडिशन तो नायानार्स जोकी है यह डिवोटी है कौन सा गड़ या गड़ेसेस के जोकी हिंदू ट्रेडिशन का अप्शन में है सिवा विष्णुम ब्रह्म्हा या फिर शक्ति तो यहां पर आपका यहां पर आपका शह अशर रहेगा सिवा का जोकी डिवोटी यह है नया नर्सुम नमटर वान जोकी रहेगा यहां पर आपका राइड अशर हिंदू इंडिया का इंडिया इस दाफर्स तो ऑल एन इलेक्ष्ण बेस्ट उन यूनिवर्शल अड़ अड़ फ्रेंचाइजी इन में से कौन सा स्टेट जो की रहेगा इंडिपेंडेंट इंडिया का जो की फास्ट टेट है जहां पर यूनिवर्सल एडल फ्रेंचेजी के हिसाब से इलेक्षन क्या आया था ठीक है तो यहां पर एंसार रहेगा जो की यह मनिपूर जो की इसका सही एंसार है जहां पर यहां पर हम देखे तो फास्ट जो कि रहेगा मनी पूर इसका सहीं सा रहेगा ठीक है next so next question number 63 who among the following sociologist argue that many villages all over India are increasingly becoming subject to the impact of urban influences but the nature of urban impact varies according to the kind of relations a village has with a city or town तो किसके द्वारा कि कौन से सोचिलोजिस्ट के द्वारा यह आर्गू किया गया कि इंडिया का जो कि रहेंगे यह impact हो रहे है औरवान इंफ्लेंसर से बड़ नेचर अब औरवान इंपक्ट औरवान इंपक्ट का जो की नेचर है कि यह भेरी करेगा समाच सांस्त्रियों मेंसे किसने तरक देख कि भारात मैं कई गां शाहरी प्रभाð प्रकृत के अधिन हो रहे हैं लेकिन शाहरी प्रभाव के प्रकृति एक गां एक सहर या एक कस्पै के साथ समझ decreed के प्रकार के अनुश्वार भिन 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 तो इसका अंसर हेगा युकि MSA राप जो की रहेंगे इसका सही अंसर है, option number 3 यहाँ पर आप देख सेखते हों, so next है question number 64, which of the following is not a possible personality trait in the findings of Paul, Costa and Robert McCray, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखे तो एक personality trait जो की नहीं होगा, Paul, Costa and Robert McCray का, तो यहाँ पर right answer हेगा युकि, cardinal जो की रहेगा, यह option number 4 है, यह जो की, उनका जो की personality trait का यहाँ पर एक part नहीं है, ठीक है, तो option number 4 यहाँ पर आपका सही है, next, so next है, question number 65 है, सर्णा चोतुष्ठाई, watch, don't to prove, तो यहाँ पर आप देख सेखते हो, सर्णा चोतुष्ठाई, यहाँ साबित करने के लिए की गई थी, तो इसमें जाती, इसका same answer है, option number 2 यहाँ पर आपका सही है, यहाँ पर आप देख सेखते हो, ठीक है, so next question है, question number 66, list 1 with list 2, यहाँ पर आपको match करना है, list 1 में जो की है, गायन सहीली है, और list 2 में रहेगा जो की elaborations, ठीक है, तो दोस्तों आपको music related, यहाँ पर आपको पता नहीं चला है, इसलिके से एक दो questions आया है, तो ऐसे question जो कि आप छोड़ देज़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखें दोस्तों, इसका right answer रहेगा, यह option number 2 है, ठीक है, तो option number 2 यहाँ पर हम देखें, तो A का 1 है, तो मेरी जो की रहेगा दोस्तों, यह लगी से related है, A का 1 है, और B का IB प् आपका रहेगा, 67 question, दोस्तों, नेक्स जो की रहेगा, यहाँ पर आपको correct प्यार देखना है, ठीक है, तो यहाँ पर हम देखें दोस्तों, इसका answer रहेगा, यह option number 3 है, A, B, C, only जो की यहाँ पर आपका correct है, और यहाँ पर D, जो की यहाँ पर गलात है, ठीक है, इसको आप the play, post office is written by, तो नाटक जो की रहेगा, post office से किसके द्वारा जो की लिखा गया है, ठीक है, तो इसका answer रहेगा, रबिंद्र नाथ, टेगर जो की रहेंगे, इसका same answer है, option number 4, next, next, यहाँ पर आपका रहेगा, question number 69, match list 1 with list 2, list 1 में जो की books का नाम है, और list 2 में जो की authors का नाम है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक दो पता है, तो दोस्तों यहाँ पर आप कर सकते हों, नहीं तो इस तरीके question जो की आप छोड़ सकते हों, यहाँ पर आपका answer है, option number 1 है, जो पाराम, बिंदर जो की है, यह थाड़ जो की बिजयत अंदूलकर, इसका answer रहेगा, ठीक है, उसके बाद जो की रहेगा, नगम अंडला जो की है, इसका यहाँ पर आपका one रहेगा, जो की गिरिस कमध है, एबिहें इंदरजीत जो की है, इससे रिलेड जो की रहेगा, काली दास, जो की इसका सही अंसर है दोस्तों, तो 2025 के लिए प्रिपारेशन कर रहेए तो दोस्तों, पिछला जो भी हम वीडियोज बहुत सरी बनाया है, उसको आप दिखेगा, वहाँ पर जो की इससरी का question से बाद देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपका answer रहे यूज, यूज से जो की योगा आया है, ठीक है, तो option number 2 यहाँ पर आपका right है, next question number 72 रहेगा, which of the following are misconception about yoga, इनमें से को यूज की misconception है योगा का, योगा इस मेरे लिए आशनाश, योगा इस हिंदू religion, योगा इस proficiency in actions, या फिर योगा इस सन्याश, ठीक है, तो यहाँ पर और वाण योगा आपका right है, जो की ABD only, जो की यहाँ पर आपका है, misconception रहेगा, जो की ABD only, तो yoga इस मेरे लिए आशनाश, उसके बाद है, yoga इस हिंदू religion, योगा इस सन्याश, तो यह तीनों योगा का misconception रहेगा, योगा से रिलेट, ठीक है, तो यहाँ पर आपका देखेगा योगा से भी आपका question साया है, जैसे की grasp येहाँ पर आपका रहेगा, next यहाँ पर आपका रहेगा, question number 73, match list 1 with list 2, यहाँ पर आपका yoga texts है और यहाँ पर list 2 में यूँकि author का यहाँ पर आपका नाम है, तो यहाँ पर हम देखें तो इसका answer रहेगा, यूँकि option तो यहाँ पर आपका option number 3, यहाँ पर आपका सही है, इसको आप देखेगा, ठीक है, next, next यहाँ पर आपका रहेगा, 74 number question, the correct sequence of चित्त वृत्ती, चित्त वृत्ती का जुकि यहाँ पर आपको sequence आपको देखना है, तो यहाँ पर आपका answer है जुकि, option number 2 है जुकि, प्रमान, प् 25 जो कि लास्ट कोस्टन रहेगा The place originally written in the Sanskrit language अर्प यहां पर हम देखेए दोस्तों इसका इंसर जोकि रहेगा यह स्नुम्बर ट्री यह यह निश्य। रहेगा द्रॉण्ट निकार, इस घ्नार रहेगा यह पर रहेगा यहां आप्षम पर आप तो यहां पर आपका हिंदी में भी है यहां पर आप देख सकते हूं तो दोस्तों आज का इस पीडिये में हम 75 को डिसकस किये हैं जो कि 2024 में पूछा गया था जो कि पेपर कोड़ आपका रहेगा ब्याड का और और वीडियो की बहुत सरे वीडियो जो की हम बनाए है प्लेइलिस्ट में आपको मिलेगा 2016 से लेकर 2024 तो यह कंप्रीड हो गया उसको आप सभी को आप देख लीजेगा बहुत सरे कॉस्टन्स जो कि रिपीट भी होगा एक्सपेक्टड कोश्टन्स जो कि आपका है उसको आप देखेगा जीके का हो गया टीचिंग अप्टीजूट का हो गया साइन्स का है एंवर्मेंटल सैंस का भी बहुत सरे कॉस्टन्स है उसको आप दिखेगा और 2025 के लिए जो भी प्रिपारेशन कर रहे हो दोस्तों यह सारे वीडियोच को आप देखेगा और चैनल पर आप अपडेट रहेगा हम बहुत सरे अपडेट्स भी हाँ पर हम लाते हैं लिए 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 लाते हैं अबस्क्राइब लिए लाते हैं